Morning to all of you. आज अट्ठाईस तारीख है और निसंदेह आज का दिन बहुत बड़ा है। जैसे हमने एक वीडियो देखी शुरू में एंड इमेजिनेशन, देखिए इमेजिनेशन करना बहुत ज़रूरी है आज के इस दिन को, इस महीने को, इस क्वार्टर को, इस साल को और अपनी लाइफ को। जब हम इमेजिनेशन करते हैं, जब हम कल्पना करते हैं एक अच्छी लाइफ का, तो हम आ, उसकी तरफ आगे बढ़ते हैं। और ये बहुत ज़रूरी है कि हमारे कॉन्शियस और सब कॉन्शियस माइंड में जब ये चीज़ें आनी शुरू होती है, और ये परिवर्तन सबसे पहले हमारे अंदर से आता है। जब आप अंदर से परिवर्तन करने के लिए तैयार होते हैं तो बाहरी परिवर्तन भी होता है, और जब बाहरी परिवर्तन होता है तो आपकी टीम के अंदर परिवर्तन होता है, आपके आसपास परिवर्तन होता है, और वो परिवर्तन आपकी लाइफ को ट्रांसफॉर्म कर जाता है। तो बहुत जरूरी है। और आज जैसे दो दिन है हमारे पास, और ये दो दिन अपने आप में बहुत बड़े दिन है, और इन दो, दो दिन के अंदर हम अपने बिजनेस को नई ऊंचाइयों पे लेके जा सकते हैं। इसी सोच के साथ, इसी विश्वास के साथ आज के इस दिन को शुरू करते हैं। और मैं आपके साथ एक पीपीटी के माध्यम से क्लोजिंग की कुछ टिप्स आपके साथ शेयर करने जा रहा हूँ कि क्लोजिंग हम कैसे बेटर कर सकते हैं, कैसे हम अच्छी क्लोजिंग की तरफ बढ़ सकते हैं। महावीर सर से मैं पूछना चाहूँगा, क्या पा रही है सर हमें? सर क्या स्क्रीन दिख पा रही है sir?
Yes Rupesh ji.
Thank you sir, thank you very much. And देखिए क्लोजिंग बहुत जरूरी है, ऑलवेज बी क्लोजिंग, हमेशा क्लोजिंग की स्थिति में हम सबको रहना चाहिए। और क्लोजिंग करनी किस चीज़ के लिए? अपनी लाइफ को ट्रांसफॉर्म करने के लिए, अपने आप को और ज़्यादा मजबूत करने के लिए, अपने सपनों तक पहुंचने के लिए, न केवल अपने बल्कि टीम के सपनों तक पहुंचने के लिए भी क्लोजिंग बहुत जरूरी है। और क्लोजिंग से ही से ही बड़े परिवर्तन होते हैं, बड़े रिजल्ट्स आते हैं, बड़ी टीम का निर्माण होता है। और क्लोजिंग बहुत जरूरी है। क्लोजिंग के महत्व को अगर हम समझें, अगर क्लोजिंग क्यों जरूरी है, तो ये क्लोजिंग का मतलब केवल टास्क पूरा करना नहीं है, क्लोजिंग का मतलब केवल कॉल करना नहीं है, क्लोजिंग का मतलब केवल इंफॉर्मेशन देना नहीं है, क्लोजिंग का मतलब है ट्रस्ट को बिल्ड करना। जब आप अपने प्रोस्पेक्ट के साथ, अपने एसोसिएट के साथ, अपनी टीम के साथ ट्रस्ट को बिल्ड करते हैं तो आपकी अच्छी क्लोजिंग होती है। जैसे इस समय हमारा क्लोजिंग मंथ चल रहा है, अगर आपको किसी को कंसिस्टेंसी के बारे में बताना है, केवल इन्फॉर्म नहीं करना है, केवल इन्फॉर्मेशन नहीं देनी है, बल्कि एक ट्रस्ट बिल्ड बिल्ड करना होता है अपनी टीम के साथ, अपने एसोसिएट के साथ, कि उनकी लाइफ में भी बहुत बड़ा चेंज आता है। और सबसे कमाल की बात यह है कि हमारे यहाँ जो व्यक्ति आज ज्वाइन करता है उसका बिजनेस भी कैरी फॉरवर्ड रहता है my dear friend, team bonus के लिए। अदर जगह अगर हम देखें तो बिजनेस एक तारीख को लैप्स हो जाता है, जीरो हो जाता है, जबकि हमारे यहाँ पे आज भी कैरी फॉरवर्ड रहेगा और एक तारीख को भी कैरी फॉरवर्ड रहेगा। ये सबसे कमाल की बात हमारे बिजनेस के अंदर है। तो ट्रस्ट को बिल्ड करना, जब आप सामने वाले के ट्रस्ट को बिल्ड करते हैं, ट्रस्ट बिल्ड कब होता है? ट्रस्ट बिल्ड होता है कम्युनिकेशन स्किल के द्वारा। जब आप उनके बेनिफिट की बात करते हैं। जब आ, ये देखिए क्लोजिंग एक डायरेक्ट सेलिंग में केवल एक इसेंशियल स्किल है, न केवल डायरेक्ट सेलिंग में बल्कि हर प्रोफेशन में, चाहे कोई जॉब है, कोई बिजनेस है, कोई भी प्रोफेशन आप चुने तो क्लोजिंग एक इसेंशियल स्किल है। इसको सीखना बहुत जरूरी है, हम सबको सीखना बहुत जरूरी है, क्योंकि जब आप इसको अच्छे से सीख पाते हैं, जब आपको पता लग पाता है, जब आप अच्छे से समझ पाते हैं कि सामने वाले प्रोस्पेक्ट की नीड क्या है, उसको उसकी नीड को समझकर उसको जब आप सॉल्यूशन देते हैं ट्रस्ट के साथ, उसके बेनिफिट को दिखा के, तो क्लोजिंग हो जाती है। तो इसको समझना बहुत जरूरी है, इसको जानना बहुत जरूरी है। आपके प्रोस्पेक्ट का बेनिफिट क्या है, आपके एसोसिएट का बेनिफिट क्या है, वो क्यों आज आ, कई ऐसे एसोसिएट होते हैं जो बिल्कुल नए हमारे होते हैं, जिनको पता नहीं है कि एक हज़ार एस वी की कितनी बड़ी वैल्यू है उन, उन, उनके बिजनेस के लिए। क्योंकि आज एक हज़ार एस बी, दो हज़ार एस बी, तीन हज़ार एस बी डालते हैं तो सिक्स मंथ में जो छह महीने का बाय एनुअल इनकम है उसमें भी वो काउंट होना है। तो ये हमें समझाना पड़ेगा। ये कम्युनिकेशन का मतलब है अच्छी वार्तालाप के माध्यम से उनको उनके बेनिफिट, उनके बिजनेस के हिसाब से जब आप उनको बेनिफिट दिखाते हैं तो एक ट्रस्ट बिल्ड होता है, और ये ट्रस्ट का ही बिजनेस है my dear friend. मैंने देखा है जिन टीमों में ट्रस्ट, ब्लाइंड फेथ जिसे कहते हैं, अपलाइन पे ट्रस्ट होता है, तो वो टीम बहुत तेजी के साथ ग्रो करती है। और जिस लीडर के, के बीच में ट्रस्ट होता है वो बहुत तेजी के साथ ग्रो करते हैं। तो बहुत जरूरी है कि ट्रस्ट को बिल्ड करें, अच्छी कम्युनिकेशन के साथ बिल्ड करें, और ये स्किल सीखनी बहुत जरूरी है। तो ये बहुत जरूरी है डायरेक्ट सेलिंग में। और बैन आज ऑफर्स बहुत सारी हैं, बेनिफिट्स बहुत सारे हैं, तो बेनिफिट्स को हमेशा हाईलाइट कीजिए। डायरेक्ट सेलिंग में चीजें आज और क्या कल क्या बेनिफिट है, ये उनको समझाना बहुत जरूरी है, पर्सनली समझाना बहुत जरूरी है। फीचर्स की जगह बेनिफिट को बताना बहुत जरूरी है, बिल्कुल आम भाषा में, जिस भाषा में आपके प्रोस्पेक्ट समझे, जितने आम और जितने सिंपल सिटी के साथ आप बताएंगे उतने ज्यादा वो अच्छे से समझ पाएंगे और उतना ज्यादा वो बिजनेस के अंदर ट्रस्ट को बिल्ड करके बिजनेस के अंदर आगे बढ़ेंगे। तो ये बहुत जरूरी है, हाईलाइट करना है बेनिफिट को। हाईलाइट करेंगे कैसे? आपको अपना रिपोर्ट्स के बारे में बहुत सारे टाइम आपसे आप, आपको शेयर किया गया, आपके अपलाइन के माध्यम माध्यम से भी आपको पता होगा कि रिपोर्ट्स कितनी सारी हमारे पास आती है आपकी ट्री में। जब आप रिपोर्ट्स में जाते हैं, आप देखते हैं कंसिस्टेंसी बोनस में आप जाते हैं कि पर्टिकुलर एसोसिएट की आईडी ओपन करके एसोसिएट का जो करंट बिजनेस है उसके हिसाब से उनको अगर आप बताएं, एक तो होता है जनरल इंफॉर्मेशन देना कि आ, पावर बोनस करने के क्या बेनिफिट हैं, फ्रीडम बोनस करने के क्या बेनिफिट हैं, आपके कंसिस्टेंसी बोनस करने के क्या बेनिफिट हैं। लेकिन पर्टिकुलर जब आप उनके बिजनेस के हिसाब से उनको शेयर करते हैं तो एक पर्सनल रिलेशनशिप बिल्ड होती है, पर्सनल ट्रस्ट बिल्ड होता है। साढ़े बारह सौ साढ़े बारह सौ पीएसबी करने पे इस महीने वो कितना पीएसबी और करें कि उन, उनका कंसिस्टेंसी बोनस क्वालिफाई हो। सेकंड, कई लोग ऐसे हैं जिनका इस महीने कंसिस्टेंसी बोनस क्वालिफाई हो चुका होगा, लेकिन उनको अब वो बोनस उनको मिलेगा तो वो कैसे उसको यूज कर सकते हैं, इससे भी ट्रस्ट बिल्ड होता है। उनको कॉन्ग्रेचुलेट करना बहुत जरूरी है। उनका पाँच हजार पाँच हजार जब आप मैच कराते हैं पहली बार, उनके, उनका जब पे आउट आता है वो ट्रस्ट बिल्ड करता है। तो आज और कल ये बहुत जरूरी देखना कि <clears throat> एक कदम आगे ग्रो कैसे करें अपने बिजनेस को। पिछले महीने, पिछले सप्ताह, पिछले सप्ताह की बात करें तो आपकी टीम में कितने लोगों ने जो है कि पाँच हज़ार पाँच हज़ार किया, दस हज़ार दस हज़ार किया। तो ये बहुत ज़रूरी है देखना कितने लोग हैं जो जिन्होंने कंसिस्टेंसी की, की है। इस महीने थोड़ा सा बिजनेस को ग्रो करना, जैसे हम महीने के हर महीने के फर्स्ट वीक में हम आपसे शेयर करते हैं और आप भी जानते हैं कि बिजनेस हेल्थ चार्ट बनाना कितना इंपॉर्टेंट है। उसको देख के जो आपकी कोर लीडर हैं उन्होंने कितना बिजनेस हेल्थ चार्ट बनाया था, कहाँ तक वो पहुंचे, कितना उनका बैलेंस है, काउंसलिंग कीजिए, उनसे बात कीजिए और देखिए <clears throat> उनको उनके बेनिफिट को दिखाइए। आज से तीन इस क्वार्टर का जो उन्होंने उन्होंने गोल रखा है उस क्वार्टर के वो कितने नजदीक है, जो ट्रिप है मलेशिया की उसके वो कितने नजदीक है, कितना कितना बिजनेस और, और उसमें करना है। तो ये बेनिफिट दिखा के अगर आप पर्सनली उनसे बात करेंगे तो आपको बहुत अच्छे रिजल्ट्स मिलेंगे। फीचर्स की जगह बेनिफिट की बात की जाए, फीचर की जगह बेनिफिट उनको दिखा जाए तो बहुत जरूरी है। देखिए अर्जेंसी क्रिएट करना बहुत जरूरी है। आज जब आप अपना लैपटॉप ऑन करते हैं, जब आप अपने ऑर्डर पे आप जाते हैं, तो जब आप अपने एसोसिएट से बात करते हैं तो इमीडिएट क्लोजिंग बहुत जरूरी है। मैं पर्सनली जब आईडी ओपन करता हूं अपने, जिनको मुझे लगता है कि जिनका कंसिस्टेंसी बोनस कितना है या कि उनको कौन सा लेवल अचीव करना है, कितना उनका शॉर्टफॉल है, कोशिश कीजिए कि उसी समय उनका ऑर्डर लगे। नो और नेवर, हमेशा ये, ये चीज काम करती है, या तो नाउ या नेवर, ये तो अभी होगा या कभी नहीं होगा। क्योंकि आज आप एक टारगेट बारह बजे से पहले हम कितना बिजनेस लॉगिन करवाने वाले हैं, किस किस को हम क्वालिफाई करवाने वाले हैं, तो डिसीजन लेने में आपको हेल्प उनको देनी है। क्योंकि व्यक्ति, कोई भी व्यक्ति है, उसका आ, कई लोगों का नेचर होता है कि चलो टालने का, जो दिन में लगाएंगे शाम को लगाएंगे, फिर वो कल पे चला जाता है। तो एक अर्जेंसी क्रिएट करना बहुत जरूरी है, क्योंकि जितनी जल्दी आप बिजनेस उनका लॉगिन करेंगे उतनी जल्दी एग्जैक्ट उनके एसबी का पता लगेगा कितना और शॉर्टफॉल है।
तो बहुत ज़रूरी है इसको देखना। और अर्जेंसी जब आप क्रिएट करते हैं तो अर्जेंसी क्रिएट कर, करना, करने से रिजल्ट्स जल्दी मिलते हैं। फ्लास्क बॉटल का ऑफर इस समय चल रहा है, रिक्रूटमेंट का ऑफर, ऑफर चल रहा है। और देखिए रिक्रूटमेंट केवल फ्लास्क बॉटल या केवल दो लोग नहीं है, आपको नहीं पता कि आज कौन सा ऐसा व्यक्ति आपके टीम में रिक्रूट होने जा रहा है जो आने वाले टाइम में आपकी टीम का सबसे प्रभावशाली लीडर बन सकता है। तो ये बहुत जरूरी है। और आप हमेशा इस सोच के साथ लोगों को बिजनेस में लेके आते हैं कि आने वाले समय में वो आपकी टीम के क्राउन डायमंड होंगे, आपकी टीम के डायमंड होंगे। इस सोच के साथ जब आप लोगों को बिजनेस में लेके आते हैं निस्संदेह वो बहुत बड़ा काम कर जाते हैं। जैसे वीडियो में आपने देखा कि इमेजिनेशन करना, कल्पना करना, लोगों को जब आप बिजनेस में लेके आ रहे हैं एक ऐसे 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 थॉट प्रोसेस के साथ आने वाले समय में आपकी टीम के सबसे प्रभावशाली लीडर बनेंगे। तो अर्जेंसी क्रिएट करना बहुत जरूरी है, अर्जेंसी क्रिएट कीजिए। और ये, ये जो पॉइंट है ये बड़ा कमाल का पॉइंट है, रिलेशनशिप बिल्ड करना एक ट्रस्ट के साथ। आपने, क्या आपने कितने, आ, आ, आप में से कितने लोगों ने किसी, जैसे आप इस पिक्चर में देख रहे हैं छोटे से बच्चे को एक हाइट से आपने उसे कूदने के लिए कहा है? बहुत सारे टाइम हो सकता है आप में से बहुत सारे लोगों ने किया होगा। छोटे बच्चे को जब हम कहते हैं ऐसा करने के लिए, जैसे आप इस पिक्चर में देख रहे हैं, एक ट्रस्ट उस बच्चे के अंदर होता है, उसे पता होता है कि आप उसे पकड़ लेंगे बिना फेयर के साथ। ठीक इसी तरीके से my dear friend, इस बिजनेस के अंदर भी रिलेशनशिप बहुत बड़ा काम करती है। जब आप लॉयल्टी के साथ, ट्रस्ट के साथ बिजनेस को बिल्ड करते हैं, जब उनका बेनिफिट आप उनके, उनकी ग्रोथ के लिए बताते हैं, जब आप उनको आ, उनके बेनिफिट बताते हैं कि वो कैसे इस बिजनेस के अंदर आगे बढ़ सकते हैं और एक छोटे छोटे एसपी से कैसे उनके पे आउट्स बड़े हो सकते हैं, कैसे वो तीन महीने बाद, छह महीने बाद, एक साल बाद अपनी लाइफ को ट्रांसफॉर्म कर सकते हैं। क्योंकि वो, वो, आ, वो विश्वास, वो एनर्जी, वो एक्साइटमेंट आपकी आँखों में दिखता है, वो ट्रस्ट आपकी आँखों में दिखता है, वो प्रोस्पेक्ट आपके ट्रस्ट को, आपके एसोसिएट आपके, आपके, आपकी आँखों में जब देखते हैं, जब आप निश्चित रूप से चाहते हैं कि वो आगे बढ़े, उनकी सक्सेस के लिए आप आगे बढ़े। और हमारे बिजनेस की बड़ी कमाल की बात है कि पहली चीज आपको ट्रांसफॉर्म करने का मौका देती है, सेकंड आपकी, आपको सक्सेस होने का मौका देती है, और सबसे बड़ी बात इस बिजनेस के माध्यम से हम बहुत सारे लोगों की लाइफ में बहुत बड़ा चेंज ला सकते हैं, एक कंट्रीब्यूट हम सब कर सकते हैं। तो बहुत जरूरी है। और रेफरल इसमें बहुत अच्छे काम करते हैं। रिलेशनशिप को बिल्ड करना बहुत जरूरी है।
एक ट्रूली इंस्पायरिंग लीडर की सबसे खास बात होती है कि लोग उन पर, उन पे विश्वास करते हैं, उन पे ट्रस्ट करते हैं और एक ऐसा रिलेशनशिप बन जाता है अपलाइन और टीम के बीच में कि किसी भी तरह के चैलेंजेस जो आपके साथ शेयर कर सकते हैं बिजनेस रिलेटेड। तो बहुत ज़रूरी है फॉलो अप करना, बहुत ज़रूरी है। एंड फॉलो अप बहुत ज़रूरी है क्योंकि फॉलो अप जब आप करते हैं तो न केवल इस महीने, न केवल अगले महीने, बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो आने वाले समय में दो महीने बाद, तीन महीने बाद भी आपके बिजनेस में साइन अप करते हैं। आपकी फॉलोअप को लेके प्लानिंग क्या है? देखो, फॉलोअप करना बहुत ज़रूरी है। ऐसा नहीं है कि बिजनेस शो प्लान शो किया आपने और इमीडिएटली ज्वाइनिंग आती है। कई बार इमीडिएटली ज्वाइनिंग नहीं आती है क्योंकि लोग डिसीजन नहीं ले पाते हैं कई बार। तो उनको जब आप फॉलोअप करते हैं, फॉलोअप कैसे किया जा सकता है? फॉलोअप किया जा सकता है कि आप उनसे, उनको टच में आपको रहना है। उनके माइंड में कभी भी आए कि उनको डायरेक्ट सेलिंग में कुछ बड़ा करना है तो सबसे पहले आपका नाम याद आना चाहिए। अपने प्रोस्पेक्ट को, को हमेशा फॉलोअप के प्रोसेस में रखिए, प्लानिंग कीजिए। तो फॉलोअप करना बहुत ज़रूरी है और मैं आ, मुझ मैं बहुत ज़्यादा फॉलोअप करता हूँ। बहुत सारे ऐसे ऐसे बहुत सारे ऐसे प्रोस्पेक्ट हैं जिन्होंने जिनको मैं पिछले एक साल में, दो साल में मैं लगातार फॉलोअप में उनको, और कई लोग हैं जो बिजनेस में रीएक्टिवेट होते हैं, कई लोग हैं जो बिजनेस में आते हैं। तो फॉलोअप बहुत ज़्यादा जरूरी है। Then देखिए, एक माइंडसेट, ग्रोथ माइंडसेट, जी हाँ, ग्रोथ माइंडसेट और फिक्स माइंडसेट, हम किस माइंडसेट में हैं ये जानना बहुत जरूरी है। फिक्स माइंडसेट, देखिए हम सब इंसान हैं और कई बार हम फिक्स माइंडसेट में चले जाते हैं, लेकिन फिक्स माइंडसेट से लाइफ में बड़ा चेंज नहीं होगा। फिक्स माइंडसेट लिमिट आपकी, आपकी, आपको लिमिट कर देता है। फिक्स माइंडसेट नए बदलाव के लिए आपको प्रेरित नहीं करता है। फिक्स माइंडसेट हो सकता है आपका, आपको लगे कि मेरा मले-, मलेशिया नहीं हो सकता। फिक्स माइंडसेट क्या दर्शाता है कि क्लोजिंग पूरे 26 दिन में तो कुछ बड़ा नहीं हुआ, दो दिन में क्या बड़ा होगा। फिक्स माइंडसेट, फिक्स माइंडसेट है कि चलो अगले महीने से देखते हैं। कई बार हम फिक्स माइंडसेट में होते हैं, लेकिन हमें फिक्स माइंडसेट में स्टे नहीं करना, हमें आना है ग्रोथ माइंडसेट में। तो ग्रोथ माइंडसेट हमेशा अपॉर्चुनिटी की बात करता है। हमारे पास दो दिन है, वो ये बात नहीं करता है कि 26 दिन में कुछ नहीं होता, दो दिन में क्या होगा। ग्रोथ माइंडसेट हमेशा जो अभी तक नहीं हुआ वो अब हम कर सकते हैं, चैलेंज को एक्सेप्ट करता है। देखो, इसको नर्चर करना बहुत जरूरी है, ग्रोथ माइंडसेट को डेवलप करना बहुत जरूरी है।
ग्रोथ माइंडसेट हमेशा आगे बढ़ने की बात करता है। ग्रोथ माइंडसेट उन चीज़ों की बात करता है जो अभी तक नहीं हुआ है। पहले तो हमें जानबूझ के अपने ग्रोथ माइंडसेट को एक्टिवेट करना पड़ता है, ये बहुत ज़रूरी है। अदरवाइज छोड़ना बहुत ज़रूरी है। बहुत सारे लोगों के मन में एक बात आती है कि चलिए एक तारीख से करेंगे और एक तारीख से देखिए मैं क्या प्लानिंग करता हूँ, क्या आइडिया पे काम करता हूँ, क्या कितनी एक्टिविटी करता हूँ और कितना बड़ा बिजनेस अगले महीने हम करेंगे। फिर हर महीने यही प्रोसेस चलता है my dear friend. दो दिन बहुत बड़े दिन हम सबके पास, दो दिन बहुत बड़े दिन है, अट्ठाईस और उनतीस। लोगों ने तो सत्तर सत्तर मिनट में चीजें चेंज की हैं, तीस तीस मिनट में बहुत बड़े बड़े जो बड़े बड़े परिवर्तन हुए हैं वो कुछ ही समय में हुए हैं। तो आज का दिन और कल का दिन सबसे पहले ग्रोथ माइंडसेट को डेवलप करना कि नहीं मैं ये कर सकता हूं। आप अगर किसी लेवल को, किसी टाइटल को हिट करने वाले हैं तो आज और कल कैसे कर सकते हैं, कैसे हो सकता है, इस माइंडसेट को डेवलप अगर किया जाए तो चीजें बहुत आसान हो सकती हैं। फिक्स माइंडसेट के साथ हमेशा चैलेंजेस रहते हैं, हमेशा दिक्कतें रहती हैं। मैं ये नहीं कहूंगा कि एकदम से आप ग्रोथ माइंडसेट को अपडेट कर सकते हैं, लेकिन इसको हैबिट में डालना बहुत जरूरी है। चैलेंजेस हो सकते हैं, दिक्कतें हो सकती हैं, लेकिन आप भी जानते हैं कि अगर फिक्स माइंडसेट रहेगा तो बहुत बड़ा परिवर्तन हम लाइफ में नहीं कर पाएंगे, बहुत बड़ा ट्रांसफॉर्मेशन हम लाइफ में नहीं कर पाएंगे। लेकिन अगर हम ग्रोथ माइंडसेट को डेवलप करते हैं, अगर हम <clears throat> life में कुछ बड़ा करना चाहते हैं, हम चाहते हैं कि आने वाला जो फ्यूचर है वो शानदार रहे, वो जबरदस्त रहे, तो प्रेजेंट में हम क्या ऐसा कर रहे हैं जो फ्यूचर में ट्रांसफॉर्मेशन लेके आएगा, प्रेजेंट में हम कैसा माइंडसेट डेवलप कर रहे हैं। तो ग्रोथ माइंडसेट की तरफ जाना बहुत जरूरी है। अपने आप को जरूर जरूर हमें जवाब देना है, क्या हम ग्रोथ माइंडसेट की तरफ हैं, क्या हम सही में एक ग्रोथ माइंडसेट को डेवलप करने के लिए तैयार हैं। और ये तैयारी हमारी खुद की होती है, ये तैयारी हमारी अंदर से होती है। तो अगर आप तैयार हैं तो डेफिनेटली एक बहुत बड़ा ट्रांसफॉर्मेशन आप अपनी लाइफ में कर सकते हैं, एक बहुत बड़ा चेंज आप अपने अंदर कर सकते हैं और VLCC Wellscience में एक बहुत बड़ी सक्सेस आपका वेट कर रही है। जितने भी लोग सक्सेस हैं, जितने भी लोग VLCC Wellscience में टॉप पर हैं, उन्होंने फिक्स माइंडसेट से अपने आप को लेके गए हैं ग्रोथ माइंडसेट में। जब भी आप उनसे बात करते हैं तो उनको हमेशा वो उन, वो उन चीज़ों की बात करते हैं जिनको विजुलाइज करते हैं, जिनकी जिनकी वो कल्पना करते हैं। होता ना कई बार किसी व्यक्ति को मिलके हमारे हमारे अंदर एनर्जी आ जाती है, हमें लगता है कि नहीं यार सब कुछ आसान है। वो जो प्रॉब्लम हमें बहुत बड़ी दिख रही थी, जब हम उनसे मिलते हैं जिन्होंने अपनी लाइफ को ट्रांसफॉर्म किया है, जो ट्रूली इंस्पायरिंग लीडर हैं, उनसे मिलने के बाद हमें लगता है कि हमारी प्रॉब्लम तो बहुत छोटी थी।
तो बहुत जरूरी है ग्रोथ माइंडसेट। एंड <clears throat> हमेशा याद रखिए, टुडे is my day. चाहे Sunday, Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday, कोई भी दिन हो, हर दिन अगर आप इस नजरिए के साथ स्टार्ट करते हैं कि आज मेरा दिन है, today is my day, today is my day, ये एक ऐसा <clears throat> ऐसी सेल्फ टॉक है my dear friend जो आपकी लाइफ को ट्रांसफॉर्म करने में बहुत ज्यादा सहायक होता है। टुडे is my day, आज मैं ऐसा क्या करने वाला, आज मैं कुछ ऐसा करूँगा जो मुझे मेरे सपनों तक लेके जाएगा। टुडे is my day, ये कहने भर से ही देखिए हमारे अंदर बहुत ताकत है, हमारे अंदर आ, हम सब कुछ कर सकते हैं, बशर्ते हम शीशे के आगे खड़े होके अपनी ताकत को पहचान पाएँ, अपने आप को। देखिए कहते हैं कि मन के हारे हार है, मन के जीते जीत। आप मन से क्या सोचते हैं, जो आप मन से सोचते हैं सुबह उठकर, वही आपका दिन होता है शाम तक। इसको कैसे बदला जा सकता है? हो सकता है आप किसी चीज से थोड़ा सा डिस्टर्ब हो, थोड़ा सा परेशान हो, दिक्कतें हैं, चैलेंजेस हैं, लेकिन शीशे के आगे खड़े होकर जब आप खुद की आँखों में आँखें डालकर बोलते हैं टुडे is my day, अपने कंधों को थपथपाते हैं, क्योंकि आप अगर ये मानते हैं कि आपका जीवन, आपका जीवन कुछ अलग करने के लिए हुआ है, जब आप ये डिसाइड करते हैं कि आपका, आपने जो डिसीजन लिया है VLCC Wellscience पे कुछ बड़ा करने का, तो वो आपको ही करना है। तो जब आप इस नजरिए के साथ आपकी अपने दिन की शुरुआत करते हैं, टुडे is my day, आज मेरा दिन है, आज मैं कुछ बड़ा करूँगा या करूँगी, आज मैं अपनी टीम में सबसे ज्यादा लोगों को अचीवमेंट्स दिलाऊँगा या दिलाऊँगी, मैं नए टाइटल्स का जो मैंने कमिटमेंट लिया था वो मैं करूँगा। जब आप ये डिसाइड करते हैं कि आपने इस महीने जो बिजनेस हेल्थ चार्ट बनाया था, इतनी रिक्रूटमेंट लेफ्ट में, इतनी रिक्रूटमेंट राइट में, इतने लोगों का मुझे रीऑर्डर करवाना है, मुझे इतना टर्नओवर करना है, मुझे इतना पे आउट अचीव करना है इस महीने, तो जब आप इस सोच के साथ दिन की शुरुआत करते हो तो एक दिन भी बहुत बड़ा है my dear friend परिवर्तन लाने के लिए। टुडे is my day, और ये जब आप इस सोच के साथ टुडे is my day की सोच के साथ आगे बढ़ते हैं तो I am a champion. Yes, आप एक चैंपियन हैं। जब आप अपने आप को याद दिलाते हैं कि I am a champion, मैं एक चैंपियन हूं, जब आप एक विजेता की तरह खुद के साथ व्यवहार करते हैं, अपनी टीम के साथ व्यवहार करते हैं, I am a champion. देखिए कुछ शब्द ऐसे होते हैं जो हमें अंदर तक या तो मोटिवेट करते हैं, हमें अंदर तक मोटिवेट करते हैं, और कुछ शब्द ऐसे हैं फिक्स माइंडसेट में जो होते हैं जो आपको अंदर तक निराश करते हैं। तो हमेशा ऐसे शब्दों का, चीजों, चीजों का चुनाव करना है जो आपको आगे बढ़ाने के लिए जरूरी है।
कह के देखिए अपने आप से, जब आप कहते हैं कि I am a champion, जी हाँ आप एक चैंपियन हैं। दिक्कतें आ रही हैं, चैलेंजेस आ रहे हैं, आपके अनुसार आपका बिजनेस नहीं चल पा रहा है जब आपने सोचा था, हो सकता है आप वहां पहुंचे और हो सकता है थोड़ा सा दूर हो, लेकिन जब आप एक गहरी सांस लेते हैं और I am a champion वाले एटीट्यूड के साथ अपने दिन की शुरुआत करते हैं, अपने हर पल की शुरुआत करते हैं, तो आपकी लाइफ को ट्रांसफॉर्म होने से कोई नहीं रोक सकता। इस सोच के साथ, क्योंकि हम सब अलग-अलग बैकग्राउंड से हैं, अलग-अलग चैलेंजेस हर किसी की लाइफ में चल रही है, लेकिन ये दो शब्द ऐसे हैं, ये दो चीजें ऐसी हैं जो आप परिवर्तन ला सकते हो। देखो VLCC Wellscience एक सिस्टम है, यहाँ पे अपलाइन मेंटोर आपका सपोर्ट करते हैं, लेकिन बदलाव हमें अपने अंदर करना होता है। जब हम अपने अंदर बदलाव करते हैं, जब हम ये डिसाइड करते हैं कि आज का जो दिन है, मैं अपने आज के दिन को ऐसे ही वेस्ट होने नहीं दूंगा, ऐसे ही रील में जाने नहीं दूंगा, ऐसे ही अपने समय को खराब नहीं करूंगा, आज मैं कुछ ऐसा करूंगा, आज मैं एक ऐसे व्यक्ति को साइन अप करूंगा जो इस बिजनेस के अंदर बहुत बड़ा परिवर्तन ला सकता है, जो बहुत बड़ा बिजनेस डेवलप कर सकता है। आज मैं अपनी टीम में ऐसे लोगों को एक्टिवेट करूंगा, ऐसे लोगों को ऑर्डर करवाऊंगा, ऐसे लोगों को फिर से ट्रस्ट में लूंगा जो इस बिजनेस के अंदर बहुत तेजी के साथ आगे बढ़ सकते हैं। क्योंकि मैं एक चैंपियन हूं, मैं छोटी-छोटी चीजों से, छोटी-छोटी दिक्कतों से नहीं, क्योंकि मैं एक चैंपियन हूं। तो एक चैंपियन की तरह जब आप इस बिजनेस के अंदर, एक शेर की तरह जब आप, एक शेरनी की तरह जब आप इस बिजनेस के अंदर आगे बढ़ते हैं, इस सोच की तरह आगे बढ़ते हैं, तो बहुत बड़ा परिवर्तन आप अपनी लाइफ में लाते हैं। न केवल अपनी लाइफ में हम ला सकते हैं, बल्कि हम अपने आसपास, अपनी टीम की लाइफ में बड़े परिवर्तन ला सकते हैं। तो बहुत जरूरी है कि सोच के साथ, इस विचार के साथ हमें आगे बढ़ना है, अपने समय का हमें गुड यूज करना है, क्योंकि ये समय केवल, ये क्लोजिंग केवल आज की क्लोजिंग नहीं है, ये केवल, केवल आ, फरवरी की क्लोजिंग नहीं है, ये क्लोजिंग है 2024 की। हम हर दिन अगर इस सोच के साथ काम करें, 2024, 2025 हमारा शानदार हो सकता है, पूरा जीवन बहुत शानदार हो सकता है। और ऐसे बहुत सारे लोग हैं जिन्होंने अपने नजरिए को बदला, जिन्होंने अपने एटीट्यूड को बदला, जिन्होंने अपने काम करने के तरीके को बदला, उन्होंने पूरी दुनिया में बहुत बड़ा परिवर्तन लेके आए। और देखिए, सिंपल चीजों से चीजें चेंज होती है, छोटी-छोटी चीजों से करने से। आज आप ऐसा क्या करेंगे, ये खुद को आप बताइए, खुद लिखिए कि आज मैं ऐसे 2-3 काम करूंगा या करूंगी जिससे आने वाले समय में आपका बिजनेस बहुत तेजी के साथ ग्रो करे, क्योंकि आप एक चैंपियन हैं। हम आपसे ये शेयर नहीं करेंगे कि आज आपको ऐसा करना चाहिए, आज आपको वैसा करना चाहिए। आप खुद बताइए कि आज मैंने ऐसा किया आज मैंने इन चीजों पे काम किया। हम ये नहीं कहेंगे आप तीस लोगों से बात कीजिए, पचास लोगों से बात कीजिए, लिमिट में नहीं बांधेंगे हम खुद को। आज अपना सर्वश्रेष्ठ, जब आप सर्वश्रेष्ठ कर सकते हैं, हो सकता है आपका सर्वश्रेष्ठ पच्चीस लोगों से बात करना हो सकता है पचास लोगों से हो सकता है सौ लोगों से हो सकता है आपका सर्वश्रेष्ठ करना पाँच लाख का बिजनेस लॉगिन करना हो सकता है, दस लाख का बिजनेस लॉगिन करना हो सकता है, एक लाख का बिजनेस लॉगिन हो सकता है, अपनी क्षमता के अनुसार। लेकिन शाम को जब आप सोएँ तो आपको पता होना चाहिए कि आपने अपना सर्वश्रेष्ठ किया। फरवरी को बहुत शानदार हम सब मिलके करते हैं। <clears throat> Then मार्च अपने आप में बहुत बड़ा महीना है और पूरा हर एक दिन अपने आप में एक बहुत बड़ा महीना है। इस सोच के साथ कि आज today is my day, yes today is my day, आज मेरा दिन है और मैं एक चैंपियन हूं। एक चैंपियन देखिए छोटी थोड़ी थोड़ी छोटी छोटी चीजों से संतुष्ट नहीं होता, उसका एम बड़ा होता है, उसका विजन बड़ा होता है, उसके जीवन का लक्ष्य अलग होता है, उसकी लाइफ का मिशन स्टेटमेंट अलग होता है। और एक I am a champion वाला एटीट्यूड, ये एक नजरिया खुद को दिखाने का, ये छोटी सी छोटी सी छोटा सा स्टेप है। इस स्टेप के बिना, ये पहला स्टेप है, इस स्टेप के बिना हम और स्टेप कवर नहीं कर सकते। तो ये बहुत जरूरी है कि हम सबके अंदर बहुत बड़ी काबिलियत है, उस काबिलियत को हमेशा याद रखना, क्योंकि आ, अगर आपने सोचा है कि आपको इस बिजनेस के अंदर रॉयल एग्जीक्यूटिव क्राउन बनना है, टॉप लीडरशिप में आपको आना है, न केवल अपने स्टेट में बल्कि पूरी इंडिया में अपने बिजनेस को डेवलप करना है, तो ऐसी सोच के साथ जब आप बिजनेस डेवलप करते हैं तो वो परिवर्तन आपके अंदर अंदर से अंदर से आता है। और ऐसे परिवर्तन जब आप अंदर से लाते हैं तो हर पल हर क्षण, जैसे महावीर सर ने स्टार्टिंग में कहा था कि अर्जुन का जो लक्ष्य था, फोकस था, बिल्कुल क्लियर था, चिड़िया की आंख। सेम उसी तरीके से जब आप इस बिजनेस के अंदर आपको निर्धारित करना है, हमें निर्धारित करना होता है कि हम क्या हैं। केवल हमें क्लोजिंग नजर आती है या और भी बहुत सारी चीजें नजर आती हैं, हमें हमारा गोल नजर आता है या और भी बहुत सारी चीजें नजर आती हैं। ये हमें डिसाइड करना है कि हम क्या हैं। अगर अभी बहुत सारी चीजें नजर आती हैं, हो सकता है आती हों, क्योंकि एकदम से बदलाव नहीं आता है, बदलाव लाना है, हमें बदलाव लेके आना है। क्लोजिंग का मतलब अपने बिजनेस को कैसे आज ग्रो किया जाए, इस बदलाव के साथ अपने अंदर चेंज लेके आना, अपनी टीम के अंदर चेंज लेके आना। और ये बदलाव केवल आज का बदलाव नहीं है, ये बदलाव है आने वाले समय का। लेकिन आज सोने से पहले खुद को जवाब देना बहुत जरूरी है, क्योंकि हम सब इस बिजनेस के अंदर न केवल केवल अपने लिए आंसरेबल है, ना हम अपलाइन के लिए आंसरेबल है, ना हम कंपनी के लिए आंसरेबल है, खुद के सपनों के लिए खुद के लिए आंसरेबल है। I am a champion वाले एटीट्यूड के साथ इस सोच के साथ आज के दिन को हम सब मिलके बहुत बड़ा दिन करते हैं। और बहुत सारी ऑफर्स चल रही हैं जो आपके साथ अक्सर हर बार शेयर की गई है। एंड ये बहुत ज़रूरी है कि आज मिलकर कुछ बड़ा किया जाए, आज मिलकर कुछ ऐसे ऐसा किया जाए, अपनी टीम्स के मैक्सिमम लोगों तक पहुंचा जाए, उनको रीऑर्डर के लिए प्रेरित किया जाए, ज्वाइनिंग के लिए प्रेरित किया जाए, रिक्रूटमेंट के लिए प्रेरित किया जाए, उनका पे आउट को बढ़ाने के लिए काम किया जाए। तो ये बहुत ज़रूरी है ट्रस्ट को बिल्ड करना, अच्छी इफेक्टिव कम्युनिकेशन के साथ बात करना, एक्शन बहुत ज़रूरी है, मैक्सिमम लोगों तक पहुंचना। अगर आपकी कम्युनिकेशन स्किल बहुत अच्छी है, अगर आप बहुत अच्छे से बात कर पाते हैं, ट्रस्ट बिल्ड है, लेकिन आप कम लोगों तक पहुंचे हैं तो रिजल्ट्स भी कम आएंगे। तो ज़्यादा लोगों तक पहुंचते हैं और आज के दिन को बहुत शानदार मनाते हैं। मेरी शुभकामनाएं आप सभी के साथ हैं।